इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ Samsung Phone में जब कोई भी डिवाइस hotspot से कनेक्टेड ना हो तो hotspot ऑटोमेटिक ऑफ हो जाए, इस सेटिंग को कैसे इनेबल करते हैं। इसके लिए सबसे पहले सेटिंग्स पर क्लिक करते हैं, कनेक्शंस पर क्लिक करते हैं, mobile hotspot एंड टेथरिंग पर क्लिक करते हैं, mobile hotspot पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर hotspot का नाम और पासवर्ड दिया हुआ है, आप चाहें तो इसे चेंज भी कर सकते हैं। पासवर्ड को चेंज करने के लिए पासवर्ड पर क्लिक करते हैं। इसके बाद यहाँ क्लिक कर कोई भी नया पासवर्ड टाइप करते हैं। सेव पर क्लिक करते हैं। आप देख सकते हैं इसका पासवर्ड चेंज हो गया है। और अब बैंड 2.4 गीगाहर्ट्ज़ पर क्लिक करते हैं, एडवांस पर क्लिक करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ लिखा है turn off when no device is connected for 20 minute. अभी यह टाइम 20 मिनट सेलेक्ट किया हुआ है। इसे चेंज करने के लिए यहाँ क्लिक करते हैं। उसके बाद आप इनमें से किसी भी टाइम को सिलेक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पर 10 मिनट पर क्लिक करते हैं और अब यह सेटिंग चेंज हो चुका है। सेव पर क्लिक करते हैं, सेव बैक करते हैं। Thanks for watching, bye.